हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class6 की आपकी इंग्लिश की worksheet नंबर 29। डेट है आपकी 20 जनवरी 2021। आज की वर्कशीट का टॉपिक है आपका वर्ब। स्टार्ट करते हैं। जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल दिया गया है कि look at the pictures and read the words, कि यहाँ पर जो आपके पिक्चर्स दिए गए हैं उसके साथ जो वर्ड दिए गए हैं उन्हें आपको पढ़ना है। जैसे फर्स्ट है जिसमें देखिए दो चिल्ड्रन हैं जो कि क्या कर रहे हैं, प्ले, ठीक है। तो प्ले, प्ले का मतलब खेलना। देन आपका दिया गया है, इस पिक्चर को देख के हमें क्या पता चल रहा है, ईट, कि कोई, अ, गर्ल है जो कि खाना खा रही है। ईट, ईट मतलब खाना। देन है आपका एक बॉय है जो कि पढ़ रहा है, तो यहाँ पर क्या दिया गया है, रीड, रीड मतलब पढ़ना। देन आपका दिया गया है जंप, ठीक है, जंप मतलब कूदना। उसके बाद दिया गया आपका फ्लाई, फ्लाई मतलब उड़ना। तो इन सारे वर्ड से, यानी कि play, eat, read, jump and fly, इन सबसे ही हमें किसी ना किसी वर्ड का पता चल रहा है, यानी किसी ना किसी काम के होने का पता चल रहा है, ठीक है। तो ऐसे वर्ड्स को हम डूइंग वर्ड्स या फिर एक्शन वर्ड्स कहते हैं। यहाँ पर दिया भी गया है आपका कि the words play, eat, read, jump and fly are doing words और action words. Word that tell us what people and animal और thing do, do are doing words और एक्शन वर्ड। तो ये जो, अ, डूइंग वर्ड्स और एक्शन वर्ड्स होते हैं ये हमें बताते हैं कि कोई, अ, पीपल या फिर एनिमल्स या फिर थिंग क्या काम कर रहे हैं। तो किसी भी वर्ड से जब हमें काम के होने का पता चलता है तो उसे हम डूइंग वर्ड या फिर एक्शन वर्ड, अ, एक्शन वर्ड्स कहते हैं, ठीक है। और इन्हें वर्ब भी कहा जाता है, V E R B, verb, okay. उसके बाद आपके कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। जैसे फर्स्ट है आपका कि colour the verbs. Question first है जिसमें आपको कलर करने हैं। यहाँ पे जो भी आपको वर्ब, अ, दिखे, इसमें जो भी वर्ब जिससे कुछ ना कुछ काम के होने का पता चले, ठीक है। कोई ऐसे नॉर्मल वर्ड नहीं जिससे काम के होने का पता चले, ठीक है। तो आप सबसे पहले नोटबुक में इस तरह पूरा, अ, बॉक्स बना लीजिएगा, ठीक है। नोटबुक में सारे वर्ड्स इस तरह से लिख देना और उसके बाद अ, लाइट कलर से, ठीक है, जो भी आपके पास स्केच पेन हो उससे लाइट कलर से उसको हाईलाइट करना। जैसे सबसे फर्स्ट है हमारा कट, कट मतलब होता है हमारा काटना, तो सबसे पहले हम इसको कलर करेंगे। फिर होता है आपका रन, ठीक है, दौड़ना। उसके बाद ट्री मतलब हमारा पेड़ होता है, फ्लावर मतलब हमारा फूल होता है, तो ये दोनों वर्ब नहीं होंगे, कट और रन ये दोनों हमारे वर्ब होंगे। फिर है आपका प्रे, प्रे मतलब प्रार्थना करना। फिर ब्यूटीफुल नहीं होगा क्योंकि ब्यूटीफुल आपका सुंदर होता है, ठीक है। फिर आपका आ जाएगा ड्रॉ, ठीक है। देन आ जाएगा आपका कैरी। उसके बाद, अ, थर्ड लाइन में सन, गुड, क्राई और स्वीट में से आ जाएगा आपका क्राई, ठीक है। फिर है बेबी, बेबी नहीं होगा, टॉक, टॉक होगा, ठीक है, टॉक भी हो जाएगा और स्विम भी हो जाएगा। स्विम मतलब होता है आपका तैरना, टॉक मतलब होता है आपका बातें करना। फिर हो जाएगा आपका फाइट, ठीक है, तो फिर आप इसमें फाइट कर लेंगे। उसके बाद है आपका पेंट, फिर है आपका रीड और उसके बाद है राइट। तो रीड मतलब पढ़ना और राइट मतलब लिखना, तो ये दोनों ही हो जाएंगे। फिर है आपका लव, फिर पैरेट नहीं होगा, डॉग नहीं होगा, स्लीप होगा, ठीक है। फिर है आपका फ्रेंड, उसके बाद है आपका आस्क, आस्क होगा, आस्क मतलब पूछना। फिर है आपका लीव, फिर है ऑल। तो इसमें हो गया आपके फर्स्ट में, इसमें हो गया आपका cut, run, pray, draw, carry, cry, talk, swim, fight, read, write, love, sleep और ला-, लास्ट है आपका आस्क, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है आपका कि action words are doing words are called verb. तो जो भी हमारे एक्शन वर्ड्स होते हैं और डूइंग वर्ड्स होते हैं उसे हम वर्ब्स कहते हैं, ठीक है, जिससे हमें किसी काम के होने का पता चलता है। उसके बाद नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन दिया गया है आपका, read the verbs, sorry underline the word verbs in the following sentences. यहाँ पर, अ, जो आपके सेंटेंसेस दिए गए हैं उसमें हमें अंडरलाइन करना है किसे, वर्ब्स को। जैसे फर्स्ट है द विंड ब्लॉस, तो इसमें ये, ठीक है, जैसे कि ये, ये आप अंडरलाइन कर लेंगे सबसे पहले। फिर सेकंड है अ डक स्विम, की जो एक डक है वो तैर रही है, तो तैर रही है यानी कोई काम हो रहा है, तो स्विम्स जो हमारा हो जाएगा तैरना, ये वर्ब हो जाएगा। थर्ड है द सन साइंस, तो साइंस चमकना, ठीक है। और फोर्थ है मम्मी कुक्स फूड, तो कुक्स जो होगा हमारा यहाँ पर खाना बनाना, ठीक है, तो ये हमारा वर्ब हो जाएगा, ओके। फिर क्वेश्चन थर्ड है आपका, लास्ट है ये क्वेश्चन थर्ड, जिसमें दिया गया है कि fill in the blanks with verbs choose from the box. तो यहाँ पर बॉक्स में जो आपके वर्ब्स दिए हैं उन्हें चूज़ करके आपको ये सेंटेंसेस कंप्लीट करने हैं। जैसे फर्स्ट है we dash in the park, तो इसमें हम फिल करेंगे प्ले, ठीक है, we play in the park, तो फर्स्ट हमारा हो जाएगा प्ले। सेकंड है आपका I dash with a pen, तो इसमें हम लिखेंगे राइट, ठीक है, I write with a pen, कि मैं पेन से लिखता हूँ। हाँ, फिर थर्ड है आपका I dash in his bed, तो इसमें हम फिल करेंगे स्लीप, कि मैं बेड पर सोता हूँ, उसके बेड पर सोता हूँ या सोती हूँ। फोर्थ है आपका we eat with a spoon, कि हम किसके साथ खाते हैं, हम स्पून के साथ खाते हैं, तो फोर्थ में आप, अ, फिल करेंगे ईट। देन है आपका fifth, they go to the temple every day, कि वो लोग रोज टेम्पल जाते हैं, तो फिफ्थ में हम फिल करेंगे गो, ओके। नेक्स्ट है आपका दे मेक पपेट्स, तो मेक आएगा, जो हमारा सिक्स होगा उसमें हम क्या करेंगे, मेक्स, कि हम पपेट्स बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद है आपका कि I sit in the, in my chair, seventh में हम सिट फिल करेंगे, ठीक है। और लास्ट है आपका एट कि I clap with my hands, कि मैं क्लैप करता हूँ, किससे क्लैप करता हूँ, अपने हाथों से, तो लास्ट एट्थ में आ जाएगा आपका क्लैप, ओके।